Hey guys welcome to success Dilip मैं दिलीप कुमार, स्वागत है आपका इस वीडियो में। तो दोस्तों, एक बहुत बड़ी खुशखबरी निकल के आ चुकी है ITI वालों के लिए। एक बहुत बड़ी अपडेट है, रेलवे की तरफ से Official Notification जारी कर दी गई है। यहाँ पर आगामी जो भी लेवल वन की जॉब्स रेलवे में निकलने वाली है, वहाँ पर सिर्फ ITI पास आउट कैंडिडेट इस फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं या फिर अप्रेंटिसशिप किया हो। दैट इज़ ग्रेट अपॉर्चुनिटी यार, इस चीज़ का हम सालों से इंतजार कर रहे थे, कब ये चीज़ बेनिफिट्स देखने को मिलेगी। फाइनली वो Official Notification रिलीज कर दी गई है और सब कुछ इस नोटिफिकेशन में आपको बताने वाला हूं। तो चलिए वीडियोस को स्टार्ट करते हैं। इससे पहले कौन-कौन से कैंडिडेट चाहते थे कि Group D में ITI लागू हो, वीडियोस को एक लाइक जरूर कीजिएगा एंड हमें कमेंट करके बताइएगा ये फैसला सरकार का कैसा रहा। तो गाइस फाइनली एक Official Notification है, आप देख सकते हैं, देख सकते हैं minimum educational qualification for direct recruitment staff in level one of the pay matrix. तो ये Official Notification है जो कि रेलवे के द्वारा रिलीज की गई है, आपका वेस्ट सेंट्रल रेलवे हेडक्वार्टर से यहाँ पर बताई जा रही है। चलिए अब देखते हैं नोटिफिकेशन, थोड़ा सा ध्यान से सुनना। यहाँ पर बताया जा रहा है साफ साफ government of India ministry of railway recruitment board. यहाँ पर attention educational qualification for railway job in level one. Level one आपका वही Group D की जॉब है। और एक बात यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा यहाँ पर चर्चा हो रहा है एक ह्यूमरस के माध्यम से कि Group D की बहुत बड़ी भर्ती आने वाली है सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर तक, मतलब कुछ भी कुछ महीनों में रिलीज हो जा सकती है। इसका क्या सच्चाई है, कितनी आ सकती है, सब कुछ मैं इस वीडियो में बताने वाला हूं, तो ध्यान से सुनना। वैसे ही एक बात मैं बता दूं, Group D की बहुत बड़ी भर्ती फिर से आने वाली है। ओके, यहाँ पर बताया जाता है the prescripted minimum educational qualification for direct recruitment of staff in level one of the pay matrix in civil engineering, mechanical, electrical and signal and telecom department in the catering wing of railway in tenth pass, जो प्लस अप्रेंटिसशिप, जो नेशनल अप्रेंटिसशिप सर्टिफिकेट यानी कि एनएससी, या फिर guaranteed by national council for vocational training, या फिर टेंथ पास प्लस ITI. देखिए फाइनली गाइस, यहाँ पर जो आपका ट्रेड टेक्निकल से रिलेटेड जो आपका पोस्ट होने वाला है, जितने भी पोस्ट होते हैं सिविल इंजीनियर में, सिविल इंजीनियर में बहुत सारी पोस्टें होती है गाइस। देन मैकेनिकल में बहुत सारी पोस्टें हैं, इलेक्ट्रिकल में बहुत सारी पोस्टें होती है। सबसे ज़्यादा रेलवे में जो Group D की पोस्टें आती है मैकेनिकल और सिविल की ही, मैकेनिकल, इलेक्ट्रिकल एंड सिविल वही दो तीन ब्रांचेज वाले कवर कर जाते हैं। तो इसमें से काफ़ी सारा वैकेंसीज होगी सिग्नल एंड टेलीकॉम डिपार्टमेंट में। मोस्टली यहाँ पर मैं बात करूँ एटीन सॉरी नाइन्टी नाइन परसेंट आप जो होने वाली है यहाँ पर, वो सिर्फ ITI की कैंडिडेट के लिए ही एलिजिबल होगी। अब यहाँ पर बात बनता है क्या सर टेंथ पास वाले अब Group D में फॉर्म फिलअप नहीं कर सकते? तो जी नहीं, सिर्फ टेंथ पास वाले अप्लाई नहीं कर सकते हैं, कर सकते हैं, कुछ सारी पोस्टें होगी जहाँ पर टेंथ पास एलिजिबल होंगे। ऐसी बात नहीं है कि टेन परसेंट का रिजर्वेशन तो टेंथ पास वालों को मिलेगा ही मिलेगा। और ये कभी मत सोचना कि अब ये चेंजेस रेलवे में फिर से देखने को मिलेगी, अब कभी भी चेंजेस नहीं होगी। इसमें सब सब कुछ बता दिया गया है। 2018 में सिर्फ यही था और होना भी चाहिए यार। ITI दो साल टाइम वेस्ट करते हैं रेलवेज के लिए। अगर कोई बंदा ITI कर रहा है ना, सबसे पहला सपना उसका होता है ना लोको पायलट में जाना है हमको, तो एक बहुत बड़ी ड्रीम होती है, उसके पीछे दो साल वेस्ट करते हैं। सो कहीं ना कहीं उसके लिए चाहिए कि रेलवे में इस तरह का वेटेज मिले। एक बहुत अच्छा जो प्लान है सरकार ने फिर हमें दिया है और ज़रूरी भी है। आपको कैसा लगता है ये चीज़, कैसा लगा मुझे फटाक से कमेंट करके ज़रूर बताएं। देख सकते हैं टेंथ पास, अब जाइए, हाँ, लेकिन ये चीज़ होगी जितने भी ये टेक्निकल ब्रांचेज होने वाले हैं उसमें टेंथ पास अप्लाई तो कर सकते हैं, लेकिन टेंथ पास के साथ आपका नेशनल अप्रेंटिसशिप का सर्टिफिकेट ज़रूरी है। यानी कि टेंथ पास करके आप अगर आपने अप्रेंटिसशिप किया है तो ही आप फॉर्म फिल कर पाओगे। अब बोलोगे सर रेलवे से या फिर किसी और से, कहीं से भी किए हैं आपको एलिजिबिलिटी मिलेगी वो पोस्ट के लिए, एक्स्ट्रा रिजर्वेशन के लिए नहीं मैं बोल रहा हूँ ट्वेंटी परसेंट का, वो तो अप्रेंटिसशिप रेलवे से किया हो तो उसको हमेशा मिलेगी। देन यहाँ पे अलग से जो अप्रेंटिसशिप करेंगे, टेंथ पास कोई अप्लाई करना चाहता है इस वैकेंसी को तो टेंथ पास करके अप्रेंटिसशिप करना ज़रूरी होगा, तभी अप्लाई कर सकते हैं। बाकी बात ITI के बच्चे बिल्कुल फ्रेशर अप्लाई कर सकते हैं, कोई ज़रूरी नहीं आपने अप्रेंटिसशिप किया है नहीं किया है। आप ITI किए हैं Group D के लिए आपके लिए है। बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटी है गाइस, बहुत बड़ी अपडेट है आप सभी कैंडिडेट के लिए, क्योंकि हम सालों से वेट करते हैं कब Group D लागू हो, Group D में ITI लागू हो। फाइनली वो नोटिफिकेशन आ चुकी है यहाँ पर। देन यहाँ पे बताया जा रहा है और आगे चलते हैं, the prescripted minimum educational qualification was however relaxed, जो टेंथ पास या फिर national apprenticeship certificate guaranteed by national council यानी कि एनसीवीटी, या फिर आपने ITI कर रखा है इक्वालमेंट recruitment लेवल वन की पोस्ट वैकेंसीज टेक्निकल डिपार्टमेंट, यानी कि जो भी टेक्निकल डिपार्टमेंट होगी रेलवेज में वो नोटिफाई कर दिया जाएगा सेंट्रलाइज्ड एम्प्लॉयमेंट एक्सचेंज के जरिए। दो दो हज़ार अठारह में आप देख सकते हैं आरआरसी टू थाउजेंड नाइनटीन में, इसमें भी बताया गया कि कौन कौन सी टेक्निकल की ब्रांचेज आपकी होने वाली है जिसमें आपको एलिजिबिलिटी कंडीशन देखने को मिलेगी। अब इसमें बोलोगे कि 2019 में जो वैकेंसी अप्लाई हो रहा है, यानी कि अभी जो रिसेंटली Group D का फॉर्म एग्जाम हो रहा है, जो अप्रेंटिसशिप किए हैं या फिर ITI किए हैं, क्या उसको बेनिफिट्स मिलेगी या फिर उसमें भी टेंथ पास हटा दिया जाएगा? जी नहीं गाइस, जो चीज़ें हो चुकी है, जो एग्जाम दे रहे हैं टेंथ पास, ये सेम चलेगी। अब जो नई वैकेंसी आएगी 15 जून 2019 के बाद, यानी कि अभी जो रिसेंटली वैकेंसी आएगी, जो बताया जा रहा है कि सितंबर से दिसंबर के बीच में कभी भी जारी हो सकती है, तो वो जो भर्ती आने वाली है गाइस, उसमें जब भी भर्ती होगी तो उसमें आपकी ये एक नान जो नियम है वही लागू होगी, यानी कि आपका पास क्या टेंथ पास प्लस एनएसी होना चाहिए या फिर आपका ITI की ट्रेड अप्रेंटिसशिप किसी भी सर्टिफिकेट ज़रूरी है ट्वेंटी परसेंट के लिए। बाकी बात IT आपने किया, बिल्कुल फ्रेशर अप्लाई कर सकते हैं, tenth pass plus NAC apply कर सकते हैं। तो सिंपल सी बात है, फाइनली गाइस ITI लागू हो चुकी है Group D में। अब जो भी आगामी भर्ती आएगी वो टेक्निकल ब्रांचेज में सिर्फ ITI वाले बच्चे अप्लाई कर पाओगे। मतलब समझ रहे हो ना कि बम्पर भर्ती आती है और सिलेक्शन के लिए कितनी अपॉर्चुनिटी आपको मिल जाती है। और ये इस बार भी वैकेंसीज अगर आ सकती है तो अप्रॉक्सीमेटली साठ हज़ार से भी ज़्यादा Group D में भर्ती निकल सकती है। और जब इतनी भर्ती आएगी तो सोचो साठ हज़ार का अगर मैं आ, कुछ भी परसेंटेज अगर एक्स्ट्रा मान के चलूँ तो अप्रॉक्सीमेटली पचास हज़ार जो वैकेंसीज होगी वो सिर्फ ITI वालों के लिए होगी या फिर टेंथ पास करके जो एनएससी होते हैं। टेंथ पास करके एनएससी तो बहुत कम करते हैं, अप्रॉक्सीमेटली twenty percent, eighty percent apprenticeship तो सिर्फ ITI वाले बच्चे करते हैं। तो ये वैकेंसी जो पोस्ट है ये सिर्फ आपके लिए है। तैयारी स्टार्ट कर दो यार। और बात रही कि ये कब तक आ सकती है कि Group D की नई वैकेंसी, देखो पहले ये नोटिफिकेशन एंजॉय करो, बहुत बढ़िया नोटिफिकेशन और बहुत गुड न्यूज़ है। और वीडियोस को एक लाइक ज़रूर कर देना कि इतनी इतनी बड़ी गुड न्यूज़ है तो बनता है। ओके, अब यहाँ पर दूसरा निकल के आता है कि सर जो Group D की अभी आप सुनाई दे रहा है कि अप्रॉक्सीमेटली जो वैकेंसी पचास से साठ हज़ार आने वाली है वो कब तक आ सकती है। देखिए इसकी कोई भी ऑफिशियल अपडेट नहीं है, रेलवे वैसे भी अपडेट जारी करती नहीं है, बट जो एक लाख चालीस हज़ार की अनाउंसमेंट हुई थी रेलवे मिनिस्टर श्री अश्विनी वैष्णव जी द्वारा, वहाँ पर जो वैकेंसी आ सकती है इसमें तीन तरह की recruitment निकल सकती है। पहली वैकेंसी तो होगी वो एलपी टेक्नीशियन एंड जेई की होने वाली है, ये दोनों वैकेंसी कंफर्म है, ये निकलेगी ही निकलेगी ये, और ये निकले 2022 में नहीं 2023 में वैकेंसीज आपकी एलपी टेक्नीशियन एंड जेई की निकलने वाली है, आरआरबी जेई की। उसके बाद बचता है एक पोस्ट है आपका आरपीएफ है, मिनिस्ट्रियल आइसोलेटेड वाली है, और सबसे बड़ी वैकेंसी Group D वाली है। अब Group D में वैकेंसी देखिए 2022 तक कोई भी चांसेस नहीं है, और मुझे भी नहीं लगता कि 2023 में भी वैकेंसी की चांसेस कोई बन सकती है Group D की। बाकी बात एलपी टेक्नीशियन निकल जाएगी। Group D का चांसेस ओनली फॉर एक इलेक्शन का मामला है जो कि 2024 में बम्पर भर्ती लेकर फिर आ रहा है रेलवे। कायदा इस तरह की कोई भी अपडेट अभी नहीं है, जैसे कोई ऑफिशियल आती है मैं बता दूंगा। फिलहाल ये नोटिफिकेशन को एंजॉय करो, खुशियां मनाओ कि ITI वालों को मान्यता दे दी गई है, ऑफिशियल है। और इस नोटिफिकेशन का लिंक डिस्क्रिप्शन में, हमारा Telegram Channel ज्वाइन कर लेना, आपको मिल जाएगी। तो होपफुली गाइस वीडियो अच्छी लगी हो please like share and subscribe करें। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।